छत्तीसगढ़ में विकास सुरक्षा जो नारा है वो फल फूल रहा है। ये आदिवासी लोग बहुत खुश है। अभी बाजार भी जा रहे हैं, थाना में भी जा रहे हैं। देश की सुरक्षा लड़ने वाले यहाँ पर उनका शायद हुआ ये बुरकापाड़ में। बुरकापाड़ में एक सौ बाईस लोगों को पिछले रमन सिंह के सरकार ने कुमार को नहीं सके, आंडी को पोड़िया, चोर को नहीं पकड़कर कोतवाल को, को जेल ले गए। ये बोलते नहीं है अंडा क्या बोलते हैं, मुर्गी को नहीं सके अंडा को पड़े। इसी प्रकार यहाँ के एक सौ बाईस लोगों को जेल गया। पांच साल इन लोग जेल में थे। मैं इन लोगों को हमारा गांव में मिलने आने वाले थे, मेरे घर में आने वाले थे। मैं बोला तुम्हारा गांव में आऊंगा। किसी भी परिवार को, दुखी परिवार को अपना गांव नहीं बुलाना है। जिस दुखी घर में, दुखी परिवार में उनको साके मिलना है। आज इस मैं इन लोग से मिलने से इन लोग बहुत खुश है। यहाँ पट्टा नहीं है, पंद्रह साल में वन भूमि का पट्टा नहीं पट्टा। मोकरा में यही बात हुआ, आज भी यह बात हुआ है। सर्वे पूरा हो गया है, बीस तारीख तक इनका पट्टा पूरा बांटेंगे। और इनका खेत को पांच साल कोई देख रेख करने वाला नहीं है। घर भी टूट फूट हुआ है, गाय बैला भी कोई ले गया है और खेती भी पूरा बर्बाद हुआ है। इसलिए हम पूरा कोशिश करेंगे खेत को नारेंगा मत से मरम्मत करने का, चोड़ ऊर्जा लगाने का। आज इस बात का कुछ ये है कि उन लोगों का चेहरा बहुत खुश नजर आ रहा है। आज मैं आप लोगों के सामने पिछले सरकार का बात, मेरा सरकार का बात, भूपेश बघेल का सरकार का बात किया हूं। पिछले समय बाजार नहीं पा जा पा रहे थे, थाना में नहीं जा पा रहे थे, पुलिस जहां देखो वहीं पर मारते थे, थाना के बाजू में घूमने से अंदर वाला पीटते थे, दोनों तरफ परेशान थे। मैं अभी इस बात का खुशी हूं, माननीय मुख्यमंत्री का निर्देश, छत्तीसगढ़ में विकास सुरक्षा जो नारा है वो फल फूल रहा है। ये आदिवासी लोग बहुत खुश है। अभी बाजार भी जा रहे हैं, थाना में भी जा रहे हैं, दोनों तरफ से बढ़िया शांति है और बस्तर बदल रहा है। एक भूपेश बघेल के पूरा देश दुनिया में नाम रखेगा और बस्तर का आदिवासी जो पलायन किए हैं salwa judum के समय पुलिस के माध्यम से, आज शांति हो रहा है। इसका आशीर्वाद मेरे को भी मिलेगा, हमारा सरकार को भी मिलेगा, भूपेश बघेल को मिलेगा। धन्यवाद।